नमस्कार, मैं हूं मलिक इमरान खान, आप देख रहे हैं dholpur जिले की जनता का चैनल फर्स्ट ट्रैक। और आज बाड़ी विधायक गिर्राज सिंह मलिंगा को दो दिन पूर्व हाई कोर्ट से जमानत मिल गई है। विद्युत विभाग के जे ई एन ए ई एन मारपीट प्रकरण को लेकर उनको मामला दर्ज किया गया था, उसका नाम आया था, उसको लेकर आज उनसे बात करते हैं। पूरा मामला क्या था, आप उस इस पूरे मामले को किस नज़र से देखते हैं, बताएं।
नज़ारा तो आप खुद नहीं देख लिया, मेरे को ज़्यादा बताने की ज़रूरत क्या है।
फिर भी आप दो शब्द बताएं, आप क्या मामला था, क्या ये पूरा रणनीति क्या थी, क्या साजिश थी?
अगर अगर हम लोग अगर कोई गलत काम करते तो जनता हमारे साथ लगती क्या? जनता तो सच्चाई के संग लगती, उनके संग जनता क्यों नहीं लग रही है? झूठे नाम लेते हैं मुकदमे में। आपने देख लिया जनता का जलवा। कानून पर पूरा भरोसा है, न्यायालय ने सही न्याय किया है और न्यायालय पर हमें पूरा भरोसा है। जनता का एक संदेश है, वो जो भ्रष्टाचारियों के खिलाफ है कि जनता को किस तरीके से ये लोग टॉर्चर करते हैं, लोगों से लूट खसूट करते हैं, भ्रष्टाचार करते हैं। इतना भ्रष्टाचार फैला रहा है कि तुम ये दो डिपार्टमेंट उन्होंने दत्त कर रहा है, एक तो बिजली वाला और एक बैंक में।
आप मानते हैं विद्युत विभाग के अंदर भ्रष्टाचार फैला हुआ है?
एक हज़ार परसेंट विद्युत विभाग नहीं, वैसे तो ये कि सबसे ज़्यादा तो अगर निकम्मा विभाग है तो विद्युत विभाग है और आपके ये बैंक है।
जी।
बैंक इतना लूट खसूट कर रही है किसानों से, एक लाख का लोन देते, तीस हज़ार रुपये पहले उनको रिश्वत चाहिए जब वो बैंक लोन देगी।
आपका कहना था आप वहाँ मौजूद नहीं थे, ये पूरा प्रकरण हुआ था, फिर ये आपका नाम इसमें घसीटा क्यों गया, क्या मामला है, कौन लोग थे वो?
अब ये तो आप एक बार ये तो एक बार आप उसको पूछे तो वो ज़्यादा ठीक है कि एक बज के ना उसने बीस मिनट में एक तहरीर दी, उसमें उसने मारपीट के ग्रामीणों द्वारा बताई।
जी जी।
जो आप मेरे से ही हर बार क्वेश्चन करते हैं, एक बार आप उनसे क्यों नहीं करते हैं? एक बज के ना ही बीस मिनट पर तहरीर दी उन्होंने, और उन्होंने और पुलिस के ग्रुप पे भी डर गई ते तो पुलिस की कमी को उनको मुकदमा तत्काल दर्ज करना चाहिए था, क्यों नहीं किया? तो उसने खुद ने मुकदमा तहरीर दी, उसमें खुद में की है कि साहब मेरी ग्रामीणों द्वारा मारपीट की है। एस पी कलेक्टर ने रिपोर्ट दी है कि साहब ग्रामीणों द्वारा मारपीट की है। उनके खुद की वो वीडियो क्लिपिंग है, उसमें वो खुद कह रहे हैं कि साहब ग्रामीणों द्वारा मारपीट की। मैं दूसरे दिन कहाँ से प्रवेश हो गया?
कानून पर, न्याय विभाग पर आपको पूरा विश्वास?
कानून पर न्याय पर मुझे एक हज़ार परसेंट भरोसा है। कानून हमेशा सम्मान करता हूँ और जीवन भर करता हूँ और करता रहूँगा और सभी को करना चाहिए।
आपको हाई कोर्ट से जमानत मिली, बाड़ी विधानसभा क्षेत्र पूरे ज़िले में खुशी की लहर दौड़ गई। इस जनता के लिए आपको कुछ
ये तो जनता का प्यार है कि जो भ्रष्टाचारियों के लिए कोई आवाज़ उठाने वाले लोग हैं तो उनके खिलाफ तो जनता आक्रोश करेगी कि जो लोग भ्रष्टाचार फैला रहे हैं, तो जनता खुद ही चल कर आई। थोड़े दिन बाद मुझे ऐसा लगता है कि एक कानून व्यवस्था की पब्लिक अपने हाथ में नहीं ले लग रही, ऐसा ही भ्रष्टाचार चलता रहता। ये rajasthan की बात नहीं है, पूरे हिंदुस्तान में ये ये तक उन्होंने भ्रष्टाचार और रिश्वत तो उन्होंने एक अपना अधिकार बना लिया कि ये तो हमारा अधिकार है।
अधिकार इनका है तनख्वाह पे, तनख्वाह पे तो उनको भरोसा ही नहीं, तनख्वाह को तो वो कुछ मानते नहीं है। वो ये तो सरकारी कर्मचारी तो सब भ्रष्टाचार पर तुले हुए हैं।
इस भ्रष्टाचार से हटके अगर बाईपास से देखा जाए और पूरे मुख्य बाजार में होते हुए निकल कर आए हैं आप, किस ज़बरदस्त तरीके से जनता में उत्साह और जोश और खुशी नज़र आ रही थी, उसके लिए आप कुछ कहेंगे?
वो तो जनता को धन्यवाद, जनता का प्यार है।
और कुछ खास बात जो जनता के लिए आप संदेश देना चाहते हो?
जनता के काज अगर हमारी जान भी देनी पड़ी तो हम वो भी दे देंगे।
हमारे साथ राज्य मंत्री राजेंद्र सिंह गुढ़ा भी मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो इस मामले को पूरे किस तरह से देखते हैं। हाँ बताइए सर।
अरे मलिंगा जी ने मंच पे कह दिया, हमने सारी बातें बता दी, न्यायपालिका पर भरोसा है और न्यायपालिका पर रहेगा। न्यायपालिका ने इंसाफ किया, आप सोच सकते हो चार दिन के अंदर, पाँच दिन के अंदर हाई कोर्ट ने जो इतना
जी जी आपने मंच से थोड़ा सा जो बा, बातें मलिंगा जी के बारे में बोली थी, एक बार और रिपीट करें उन्हें।
नहीं, वो तो मैं बोल ही चुका, रिपीट की कोई बात नहीं।
जी जी बताएं।
मलिंगा ये जनता का ही ये जनता का हीरो है, जनता का हीरो है।
जी, किस तरह की छवि है, शख्सियत किस तरह की? जी
और ये इसको तो हॉलीवुड पिक्चर पिक्चर में होना चाहिए था, ये रॉबिन हुड है मलिंगा तो।
जी जी
और rajasthan में इसका दबदबा है, आने वाला जमाना इसी तरह के नेताओं का यही होगा, अभी लिपापोती नहीं चलेगी।
सुनने में आ रहा था कुछ आला अधिकारी इनको फंसाने का प्रयास कर रहे थे, ये कहाँ तक सच है?
ये तो चलता रहता है, चोर सिपाही का खेल है, चलता रहेगा जिंदगी भर। इसमें वो या आपका जो सुनने में आया वो सच था, लेकिन जीत अंत में सच्चाई की होती है।
जी। हमारे साथ नगर विधायक वाजिब अली भी हैं, उनसे पूछते हैं इस पूरे मामले को वो किस तरह से देखते हैं।
देखिए, हम लोगों को जनता ने चुन के भेजा है, हमारा फ़र्ज़ है कि हम उनकी बात को रखें, उनके काम की लड़ें, उनके हक की लड़ाई लड़ें। और कई बार ऐसी परिस्थितियाँ हो जाती हैं कि जनता जब जब ये समझ में आती है कि उन्हें इंसाफ नहीं मिल रहा, तो जनता भी अपने हाथ में कुछ ऐसे कानून कानून हाथ में ले लेती है। हमारा फ़र्ज़ है कि हम जनता के साथ खड़े हों, अन्याय के खिलाफ खड़े हों। जिस तरह की बात सामने आई, भ्रष्टाचार जो इस विभाग में चल रहा है वो किसी से कोई छुपा नहीं है और आम जनता, गरीब जनता को लूटा जा रहा है, खसोटा जा रहा है। तो निश्चित तौर पे हम सब इसके खिलाफ हैं, इस भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं। जनता की लड़ाई लड़ते रहेंगे, चाहे उसकी कुछ भी कीमत क्यों ना चुकानी पड़े। हमें न्यायपालिका पे पूरा भरोसा है। ये सही बात आपने कही, कुछ लोगों ने साजिश के तहत आप गिरिराज भाई साहब को इसके अंदर घसीटा और वो खुद भी कह चुके हैं कि इस प्रकरण को कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी न्याय का के लिए हमें पूरा भरोसा था। हमने कानून और इन्वेस्टिगेशन में कॉपरेट किया है।
आपने देखा यहाँ जनता में कितना उत्साह और प्यार और जोश उमंग भरा हुआ था, उसके लिए
यही इस बात का सबूत है, यही इस बात का सबूत है कि ये बेगुनाह है हर चीज़ के अंदर जो आरोप लगे हैं इन पे, और यही इस बात का सबूत है कि जनता इन्हें कितना पसंद करती है। जनता के लिए ये काम करने के लिए आ, हमेशा तैयार रहते हैं और किसी भी हद तक जा सकते हैं। जयपुर के अंदर हम लोग देखते हैं, चाहे कोई मंत्री हो, ये पूरी लड़ाई लड़ते हैं जनता की।
चाहे आ, किसी भी लहजे में कोई बात किसी अधिकारी से कहनी पड़े, किसी मंत्री से कहनी पड़े, लेकिन जनता की लड़ाई लड़ने में कभी पीछे नहीं रहते। और उसका फल हमने आज देखा, जिस तरीके से जन सैलाब यहाँ उमड़ा, dholpur के अंदर इतना जन, जन सैलाब था, इससे लगता है कि आम जनता की भावना इनके साथ है और इस संघर्ष में जनता भी इनके साथ है, चाहे कोई भी कीमत क्यों ना चुनाई हो।
हमारे साथ बसेड़ी विधायक खिलाड़ीलाल बैरवा जी भी हैं, उनसे पूछते हैं वो इस पूरे मामले को किस तरह से देखते हैं।
आपने सब कुछ देखा ही है, ये कितने दिनों से चल रहा है। एक बहुत बड़ी बात ये थी, और आज मैं इसको इस दूसरे रूप में ले आऊँ कि एक नाम किसी भी रूप में मलिंगा जी का आया। जब सरकार में इस चीज़ों की बात हुई तो मुख्यमंत्री जी ने कहा कि भाई कुछ लोगों की ट्विटर पे, फेसबुक पे, इस तरह की सोशल मीडिया पे इस तरह की बातें आ रही हैं, तो स, जो सत्य है उसको जिंदा रखने के लिए सरकार ने मलिंगा जी को कहा सरेंडर करिए। इन्होंने एक मिनट बिना सोचे सरेंडर किया और इसके बाद में पूरा वाकया आपके सामने है। जिस तरह से न्यायालय ने जो न्याय किया है और उनकी जमानत हुई है, आगे भी क्या नाम है ये चीज़ों का वो मिलेगा। तो ये जो अच्छी बात है कि इसमें सरकार की आपकी दोनों की एक इमेज बढ़ी है कि सरकार जीरो टॉलरेंस पे वर्क कर रही है, किसी भी तरह के कोई अन्याय को बर्दाश्त नहीं करेगी। जनता की कोई बात है तो वो उन्होंने सुनी और सुनने के बाद में जो जिस तरह का आपने मुख्यमंत्री जी कहने के बाद जो सरेंडर किया, इसके बाद जो स्थिति है वो आपके सामने है। न्यायालय पर विश्वास है, न्यायालय ने वो किया है। और आज जो हुजूम उड़ रहा है, आप देख रहे हैं कि dholpur से लेकर बाड़ी तक जो एक प्यार और मोहब्बत आपको जो दी गई है वो अविस्मरणीय है। ऐसा कभी कभी होता नहीं है, इतने लोग आते नहीं हैं।
हमारे साथ अग्रवाल समाज के जिलाध्यक्ष मुकेश सिंघल भी हैं, उनसे बात करते हैं इस पूरे मामले को वो किस तरह से देखते हैं, बताएं।
अभी ये जो प्रकरण चल रहा है इसमें विधायक जी को नाजायज़ फंसाया गया और एक ये राजनीतिक षड्यंत्र मान लो या कर्मचारियों की यूनियन मान लो। कभी कर्मचारी ये नहीं मानता कि मैं या मेरे खिलाफ अगर कोई आवाज़ उठाता है तो उसको हम षड्यंत्र में फंसा देंगे, धमकी और रहती है। और सत्यता तो यही है कि ना तो कोई काम करता है और हमेशा उनको जो सैलरी मिलती है उसको तो अपना अधिकार मानते हैं, और सैलरी के अलावा अगर उनको अगर किसी फाइल के पर अगर कोई पैसा नहीं मिलता तो वो कोई काम आगे नहीं करते। बिजली विभाग नहीं, आज पूरे तंत्र में जितना कर्मचारी तंत्र है उसमें इतना भ्रष्टाचार फैला हुआ है कि उनको जब तक अगर ये कैंसर का रोग ख़त्म नहीं होगा जब तक ये सारी बीमारी इसी तरह चलती रहेंगी और जनप्रतिनिधि इसमें फंसते रहेंगे। अगर कोई कर्री आवाज़ में कोई कह देता है तो वो कहते हैं कि हम आपको फंसा देंगे, और ये षड्यंत्र रहते हैं रोज़। धन्यवाद।
हमारे साथ rajasthan के तिजारा विधानसभा से विधायक हैं, वो भी उनसे ही पूछते हैं वो इस पूरे मामले को किस तरह से देखते हैं।
देखिए, मलिंगा जी का जो प्रकरण है उसमें एक चीज़ देखने में आई कि जैसे भगवान राम ने लोगों के कहने पे सीता के चरित्र पे उंगली उठी और अग्नि परीक्षा ली, तो मलिंगा जी भी अब तीन चार दिन अग्नि परीक्षा दे के आए हैं और सच्चाई ये है कि उनका चरित्र बिल्कुल पाक साफ है।
मलिंगा जी का चरित्र बिल्कुल पाक साफ है और वो कानून पे हमें भरोसा है। उस चीज़ में ये इन्वॉल्व नहीं थे, वो सब चीज़ें निकल के आएगी, जांच में से इन्वेस्टिगेशन होगी, उसमें सब चीज़ें निकल के आएगी। अब बात आ जाती है इस प्रकरण की, तो ये एक नमूना है। आज जिस तरीके से जनसैलाब उमड़ रहा है, ये उन सब चीज़ों का एक नमूना है। एक तरीके से पूरे देश में जिस तरह के हालात हो रहे हैं, उन हालातों में जनता अब सड़कों पे उतरने वाली है। जो भ्रष्टाचार चल रहा है सभी ऑफिसेज में, सभी डिपार्टमेंट में, उनके खिलाफ जनता में अब आक्रोश है। और ये dholpur ये dholpur बाड़ी एक नमूना है। आने वाले समय में जनता सड़कों पे उतरेगी और इस तरह के हालात बाद में भी पैदा हो सकते हैं। तो कर्मचारी अधिकारियों को सुधार कर लेना चाहिए और अब जो भ्रष्टाचार जो चरम सीमा पे है उसके खिलाफ जनता उतर सकती है, तो उनको अब सुधार करना पड़ेगा।
छवि के बारे में क्या कहेंगे विधायक गिर्राज सिंह मलिंगा जी की छवि के बारे में?
मैंने अभी आपको क्या कहा कि भगवान राम ने परीक्षा ली थी लोगों के कहने पे, इसी तरीके से इनकी अग्नि परीक्षा हुई है और ये पूरी तरह पाक साफ है। जिस तरीके से सीता जी पाक साफ निकली थी, इसी तरीके से मलिंगा जी भी पाक साफ निकलेंगे।
तो आप आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन दिन चार चार विधायक मौजूद हैं जो कि सभा में रैली में पूरे टाइम मौजूद रहे और उन्होंने उन्होंने पांच विधायक यहाँ पर मौजूद हैं, छः छः विधायक यहाँ पर rajasthan के मौजूद हैं जिन्होंने बताया है कि पूरी तरह से विधायक गिर्राज सिंह मलिंगा जी एकदम साफ और स्वच्छ छवि के हैं, बेवजह उनको फंसाया जा रहा है, राजनीतिक द्वेष से फंसाया जा रहा है। बाड़ी से फर्स्ट ट्रैक news के लिए मलिक इमरान खान।